हेलो दोस्तों, Administrator Academy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमने अपने पिछले लेक्चर में देखा था कि जो हमारे प्राचीन भारत के SAHITYAKAR हैं वो कौन-कौन हैं। दोस्तों, आज उसकी अगली कड़ी में हम पढ़ेंगे मध्यकालीन कवियों के बारे में, जिनमें प्रमुख हैं पद्माकर, केशवदास एवं भूषण। दोस्तों, कवि पद्माकर मध्यकालीन एक प्रमुख कवि हैं। ये हिंदी साहित्य के रीतिकालीन कवियों में प्रमुख हैं। दोस्तों, कवि पद्माकर की रचनाएं हैं हिम्मत बहादुर विरदावली, प्रबोध पचासा, जयसिंह विरदावली, हितोपदेश और राग रसायन। दोस्तों, इस काल के जो ये रचनाकार हैं, जैसे कि हम भूषण को भी देखेंगे और कवि पद्माकर, ये श्रृंगारिक प्रमुख रचनाएं लिखते हैं या तो वीर रस प्रधान रचनाएं लिखते हैं। श्रृंगारिक प्रधान रचनाओं में इनकी, इनके साथ केशव की रचनाएं प्रमुख हैं तथा वीर रस प्रधान रचनाओं में भूषण की रचनाएं इनके साथ प्रमुखता से दी गई हैं। इनकी हिम्मत बहादुर विरदावली जो है वीर रस में लिखी गई रचना है और यह इनकी पहली रचना है। ये कई राज दरबारों में रहे, जैसे सितारा, जयपुर, ग्वालियर। इनका जन्म सागर में हुआ तथा इनके पिता एक ब्राह्मण परिवार से थे जिनका नाम था मोहनलाल भट्ट। दोस्तों, यही इनकी प्रमुख रचनाएं थीं। आगे देखते हैं हम केशव के बारे में। केशव को दोस्तों आचार्य केशव भी कहा जाता है। केशव इंद्रजीत सिंह बुंदेला के दरबार में थे, जो कि ओरछा के एक शासक थे। दोस्तों, इन्हें कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है और इन्होंने रसिक प्रिया नाम की रचना की। रसिक प्रिया में हिंदी साहित्य के रसों का हमें वर्णन मिलता है। कवि प्रिया में दोस्तों हमें अलंकारों का वर्णन मिलता है। और रामचंद्रिका में, रामचंद्रिका इन्होंने इसलिए लिखी थी क्योंकि तत्कालीन समय में जब ये हिंदी साहित्य लिख रहे थे उस समय जो तुलसीदास थे उनकी रचना रामचरितमानस राम पर लिखने के कारण बहुत प्रसिद्ध हुई। तो इन्होंने सोचा कि मैं भी राम पर लिखता हूँ, लेकिन इनकी जो रचना है रामचंद्रिका यह इतनी प्रसिद्ध नहीं है, लेकिन एक प्रमुख रचना है। जहांगीर पर इनकी रचना है जहांगीर जस चंद्रिका। नक्सिक वर्णन में दोस्तों इन्होंने नायिका के नाखून से लेकर उसके सिर तक के जो भी वर्णन होते हैं इन सब के बारे में बताया है हमें। और रतन बावनी इनकी अन्य रचना है। दोस्तों, इसके बाद एक प्रमुख कवि इस काल के हैं भूषण। भूषण वीर रस प्रधान रचनाओं में प्रसिद्ध कवि हैं। ये छत्र, छत्रपति शिवाजी एवं राजा छत्रसाल बुंदेला के दरबार में रहे हैं। इन्हें भूषण की जो इनका नाम है यह इनकी उपाधि दी गई है। दोस्तों, इन्होंने लिखा है शिवराज भूषण, सेवा बावनी, छत्रसाल दशक, भूषण उल्लास, दूषण उल्लास एवं भूषण हजारा। ये अपनी एक रचना में लिखते हैं, तेज तम अंश पर, कांजिमी कंस पर, योम म्लेच्छ वंश पर, शेव शेर शिवराज।
दोस्तों, इसका मतलब है कि म्लेच्छ वंश पर शेर शिवराज, जो शिवराज हैं शिवाजी हैं, माफ़ कीजिएगा, शिवाजी हैं, वो शेर की तरह है। अर्थात एक वीर रस प्रधान रचना है और अपने राजा को वीरता के साथ यह रचना व्यक्त करती है। इस प्रकार दोस्तों हम देखते हैं कि पद्माकर, भूषण एवं केशव जो है मध्यकालीन हमारे प्रमुख रचनाकार हैं। इनकी रचनाओं के बारे में अधिक पूछा जाता है तो प्रयास करें कि हम अधिक से अधिक इनकी रचनाएँ याद कर सकें। वैसे भी ये सरल रचनाएँ हैं तो मध्यकालीन और प्राचीन जो SAHITYAKAR हैं, उनकी रचनाओं को याद करना काफ़ी आवश्यक है। दोस्तों, अगले खंड में हम देखते हैं आधुनिक भारतीय कवि या आधुनिक कालीन कवि। इनमें प्रमुख हैं माखनलाल चतुर्वेदी, गजानन माधव मुक्तिबोध, सुभद्रा कुमारी चौहान, बालकृष्ण शर्मा नवीन, हरिशंकर परसाई जी, शरद जोशी जी, मुल्ला रामू जी, नंद दुलारे वाजपेयी जी एवं शिव मंगल सिंह सुमन। दोस्तों, इस कड़ी में पहले जो हैं, वह है माखनलाल चतुर्वेदी। दोस्तों, माखनलाल चतुर्वेदी जी का जन्म बाबई में हुआ था। बाबई होशंगाबाद ज़िले में आता है और यहाँ पर इनका जन्म हुआ था, इसलिए यह महत्वपूर्ण है। दोस्तों, इन्होंने आरंभिक समय में कर्मवीर एवं प्रताप नाम के जो अखबार हैं, उनका संपादन किया। तत्पश्चात इन्होंने हिम किरीटनी, हिम तरंगिणी, माता, युगचरण, धूम्र, धूम्रवलय, साहित्य देवता, अमीर इरादे, गरीब इरादे, पांव पांव तथा समय के पांव नामक रचनाएँ की। इनकी पुष्प की अभिलाषा हमने काफ़ी स्कूलों में पढ़ा है। पुष्प की अभिलाषा, मुझे तोड़ लेना वनमाली, उस पथ पर तुम देना फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने, जिस पथ जावे वीर अनेक। दोस्तों, यह रचना काफ़ी प्रसिद्ध थी और इसी रचना के कारण इन्हें कई कई प्रकार के अवार्ड भी मिले। यह हिंदी की राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के कवि थे, अर्थात इनकी जो भी रचनाएँ की गई वह राष्ट्रीय आंदोलन को समर्थित थी और राष्ट्रीय आंदोलन में जो लोगों को बलिदान देने के लिए प्रेरित करती थी। इसके बाद दोस्तों, हमारे जो प्रमुख अगले रचनाकार हैं वो हैं गजानन माधव मुक्तिबोध। दोस्तों, गजानन माधव मुक्तिबोध का जन्म 1917 में श्योपुर कला मध्य प्रदेश में हुआ। इन्होंने उज्जैन, विदिशा, अमझेरा आदि स्थानों पर जो है अपनी आरंभिक शिक्षा प्राप्त की। दोस्तों, ये लिखते हैं कि हमें अभिव्यक्ति के सारे खतरे उठाने ही होंगे, तोड़ने ही होंगे मठ और गढ़ सब। ये दोस्तों प्रगतिशील और प्रगतिवादी विचारधारा के कवि हैं और इनकी रचनाओं में मुख्यतः मार्क्सिज्म या कार्ल मार्क्स के, की जो विचारधारा है वह हमें देखने को मिलती है। दोस्तों, इनकी प्रमुख रचनाओं में है चाँद का मुंह टेढ़ा, एक साहित्यिक की डायरी, कामायनी एक पुनर्विचार। कामायनी जो मुख्य रचना थी वह थी जयशंकर प्रसाद की। इन्होंने उसकी आलोचनात्मक मूल्यांकन किया जिसका नाम लिखा कामायनी एक पुनर्विचार। तथा इनकी अन्य जो रचना है वह है सतह से उठता आदमी। इसके बाद इन्होंने दोस्तों भारतीय इतिहास एवं संस्कृति, काठ का सपना, विपात्र आदि रचनाएँ भी की हैं।
इसके बाद जो हमारी जो प्रमुख रचनाकार हैं वो है दोस्तों सुभद्रा कुमारी चौहान। सुभद्रा कुमारी चौहान भी राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा की कवि हैं हिंदी साहित्य की, और इन्होंने कई प्रमुख रचनाएँ की। दोस्तों इनका जन्म 1904 में प्रयाग के निकट हुआ और इनका विवाह खंडवा निवासी लक्ष्मण सिंह जी से हुआ। माखनलाल चतुर्वेदी का जो पत्र था कर्मवीर, उसमें यह संपादन करने के लिए, उसमें योगदान देने के लिए ये जबलपुर आ गए और जबलपुर में जब माखनलाल चतुर्वेदी का की सहायता सुभद्रा कुमारी चौहान जी को मिली तो ये काफ़ी उनके लिए लाभदायक रहा और उनका जो साहित्यिक करियर था कह सकते हैं हम, वो ऊपर उठ गया। और इसी के साथ इनकी कई रचनाएँ हुई, बिखरे मोती, मुकुल, त्रिधारा, उन्मादिनी और झांसी की रानी से तो हम सभी परिचित हैं, वीरों का कैसा हो बसंत इनकी अन्य रचनाएँ थी। दोस्तों इनकी कुछ रचनाएँ हमें इनके जो हैं गृहिणी के रूप में मिलती हैं तथा कुछ रचनाएँ जो हैं राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा की कवित्री के रूप में मिलती हैं। ये काफ़ी राजनीतिक महत्वपूर्ण पदों पर भी रही हैं, इसलिए यह एक महत्वपूर्ण कलाकार जो है या फिर SAHITYAKAR हमारे देश की वह है। ओके दोस्तों, अगले रूप में हम देखते हैं बालकृष्ण शर्मा नवीन को। बालकृष्ण शर्मा नवीन जो है इनका जन्म हुआ था शाजापुर ग्राम में, शाजापुर शाजापुर ग्राम में हुआ था। ये भी दोस्तों माखनलाल चतुर्वेदी की तरह राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के कवि थे और इन्होंने एक महाकाव्य लिखा जिसका नाम था उर्मिला। उर्मिला जो कैरेक्टर है ये लक्ष्मण की जो पत्नी है वो रहती हैं और हमेशा रामायण में हम सुनते हैं सीता जी के बारे में, राम जी के बारे में, लक्ष्मण जी के बारे में, बट कभी हम यह नहीं सुनते कि उर्मिला नाम का कोई कैरेक्टर था या उर्मिला की कोई बात नहीं सुनते। उर्मिला जो थी वो लक्ष्मण की वाइफ थी। अर्थात इस समय दोस्तों इसका मूल तत्व यह है कि जो राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा या जो हमारा स्वतंत्रता आंदोलन चल रहा था उसमें महिलाओं की भूमिका बहुत कम थी और इसलिए महिलाओं पर काव्य लिखे गए। ऐसी महिलाएँ जो वंचित रही हैं, जैसे यशोधरा लिखते हैं मैथिली शरण गुप्त और उसमें कहते हैं सखी वे मुझसे कहकर जाते तो क्या मुझे अपनी पगबाधा ही पाते। खंड काव्य है दोस्तों इसके बाद इनका प्राणार्पण नाम से। इनकी अन्य रचनाओं में है कुमकुम, रश्मि रेखा, अपलक, स्तवन आदि। दोस्तों अगले जो रचनाकार हैं वह है हरिशंकर परसाई। हरिशंकर परसाई जी एक बहुत अच्छे व्यंग्यकार थे और सामाजिक बुराइयों पर, सामाजिक जो भी भ्रष्टाचार फैल रहा है उस पर इन्होंने काफी व्यंग किए और व्यंग के ऊपर रचनाएँ की। दोस्तों इनका जन्म हुआ था मध्य प्रदेश के होशंगाबाद के जामानी ग्राम में और इनकी प्रमुख जो इन्होंने पत्रिकाएँ प्रकाशित की थी वह थी वसुधा एवं प्रहरी। वसुधा एवं प्रहरी की मासिक पत्रिकाओं का इन्होंने संपादन किया। इसके बाद इनके उपन्यास थे। उपन्यास में था रानी नागफनी की कहानी, तट की खोज, जैसा कि इनके नाम से ही जाहिर होता है रानी नागफनी, तो यह एक व्यंग जो है प्रदर्शित करता है। इसके बाद इनके निबंध थे तब की बात और थी, भूत के पांव पीछे, पगडंडियों का जमाना, सदा तार का ताबीज और शिकायत मुझे भी है।
अन्य इनकी रचनाओं में दोस्तों हँसते हैं, रोते हैं, जैसे उनके दिन फिरे आदि रचनाएँ हमें देखने को मिलती हैं। दोस्तों इसके बाद जो है शरद जोशी। शरद जोशी दोस्तों यह 1931 में इनका जन्म हुआ उज्जैन में। दोस्तों इनकी जो रचनाएँ हैं ये भी व्यंग प्रमुख रचनाएँ हैं और हम हमने इनके बारे में देखा है कि इनका एक लापतागंज का ना, नाम का जो है सीरियल आपने कभी देखा होगा, सब टीवी पर आता है। इन्हें प्रमुख रचनाकार माना जाता है, काफी इन्हें अवार्ड भी भारत भारत सरकार एवं मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से दिए गए हैं। इनकी रचनाओं में दोस्तों जीप पर सवार इल्लिया, रहा किनारे बैठ, परिक्रमा, अंधों का हाथी और एक था गधा प्रमुख हैं। उसके बाद दोस्तों मुल्ला रामू जी हैं। मुल्ला रामू जी अपनी गुलाबी उर्दू के लिए जाने जाते हैं। इन्होंने उर्दू की एक नई शैली लिखने की जो है शुरुआत की और इसका नाम था गुलाबी उर्दू। इनका जन्म दोस्तों भोपाल में ही हुआ सन अठारह सौ छियानवे में। दोस्तों जो वर्तमान उर्दू अकादमी है भोपाल में स्थित, उसका नाम मुल्ला रामू जी के नाम पर मुल्ला रामू जी भवन कर दिया गया है। अतः उर्दू में इनकी महत्ता को इसी से पहचाना जा सकता है। दोस्तों इनकी अन्य रचनाएँ थीं औरत जात, लाठी और भैंस, जिंदगी आदि। दोस्तों इसके बाद जो अगले कवि थे वह थे नंद दुलारे वाजपेयी। नंद दुलारे वाजपेयी की रचनाओं में मुख्य हैं हिंदी साहित्य, आधुनिक साहित्य, नए प्रश्न और अन्य निबंध। दोस्तों ये प्रगतिवादी एवं छायावादी हिंदी की कविताओं के कवि रहे हैं। इनका जन्म हुआ था उन्नाव उत्तर प्रदेश में, लेकिन कर्म भूमि जो थी वो मध्य प्रदेश रही है। अतः मध्य प्रदेश के कवियों में हम इन्हें प्रमुखता से पढ़ते हैं। दोस्तों अगले जो कमी कवि हैं वो है शिव मंगल सिंह सुमन। शिव मंगल सिंह सुमन दोस्तों लिखते हैं, हाँ जी मैं गीत बेचता हूँ, जी लोगों ने तो बेच दिए ईमान, मैं तो बस गीत बेचता हूँ। जी जी आरंभ में तो शर्म लगी मुझको, पर धीरे धीरे अक्ल जगी मुझको, और अब मैं गीत बेचता हूँ। दोस्तों ये काफी महत्वपूर्ण कवि थे और प्रगतिवादी जो विचार हैं इन्होंने सामने रखे लोगों के, शोषण शोषित शोषित जो वर्ग है हमारे समाज का, उसकी बातें जो है सामने रखी। दोस्तों इनकी रचनाओं में मुख्य हैं हिल्लोल, विश्वास बढ़ता ही गया, जीवन के गान, आंख भरी नहीं, विंध्य हिमालय, माटी की बारात आदि। दोस्तों इनकी जो रचनाएँ हैं वो प्रमुख हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो कल्चर का पहला पार्ट है साहित्य, वह समाप्त होता है। आगे हम देखेंगे अन्य चैप्टर्स के बारे में और सून ही अगला चैप्टर जो है वो आ जाएगा कल्चर का। तो दोस्तों आप Administrator Academy को देखते रहिए, मैं आदित्य आपके साथ हमेशा रहूँगा और आपको जो नए नए वीडियोस हैं इसके बारे में पेश करता रहूँगा। तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। दोस्तों सब्सक्राइब करें ताकि हम जो भी नया वीडियो डालें उसकी आपको तुरंत जानकारी मिले और आप किसी नई जानकारी से वंचित ना रहें। और प्लीज़ दोस्तों इसका प्रचार करने की कोशिश करें, यह उन लोगों के लिए है जो कि कोचिंग नहीं जा पाते हैं, वंचित हैं, या फिर जिन्हें समय के अभाव में जो है पढ़ाई नहीं कर पाते, लेकिन वे एक सिविल सेवक बनना चाहते हैं। तो दोस्तों धन्यवाद।